तो हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है मेरे चैनल EnD GURU में, जहां पर मैं क्लास टेंथ के Maths से रिलेटेड क्वेश्चन लाता रहता हूं और कुछ मैट्रिक भी। तो दोस्तों आज मैं फिर से हाजिर हूं एक और मैथ ट्रिक लेके, जिसका नाम the great trick to find the greatest and smallest number. जी हाँ दोस्तों, the great trick to find the greatest and smallest number. इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि आप कैसे पहचाने कि कौन सा नंबर बड़ा और कौन सा नंबर छोटा है। तो दोस्तों मैं उन नंबर की बात नहीं कर रहा जैसे आपसे पूछ लिया जाए कि पंद्रह, बीस, पच्चीस, तीस में से कौन सा नंबर बड़ा और कौन सा नंबर छोटा है। मैं उन नंबर की बात कर रहा हूँ जो स्क्वायर रूट से रिलेटेड हो, क्योंकि अक्सर जो COMPETITIVE EXAM में क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो हमेशा स्क्वायर रूट से रिलेटेड ही पूछे जाते हैं। तो दोस्तों मैं आपको टोटल इस वीडियो में टू टाइप के क्वेश्चन बताने वाला हूं। तो चलिए अपना पहला टाइप देख लेते हैं, टाइप वन। तो दोस्तों टाइप वन में जो क्वेश्चन होगा उसमें प्लस होगा। जैसे मैंने ले लिया क्वेश्चन अंडर रूट ट्वेल्व प्लस में under root thirteen, under root twenty one plus में under root ten, under root thirteen plus में अंडर रूट इलेवन। ठीक है दोस्तों, मैंने ये तीन पार्ट में नंबर लिया। पहला पार्ट मेरा ये रहा, दूसरा पार्ट ये रहा, तीसरा पार्ट ये रहा। तो दोस्तों आपको निकालना है इसमें से greatest number and smallest number. तो दोस्तों आप अगर जनरल फॉर्म में जाओ कि आपको पहले वैल्यू पुट करो उसमें, फिर आप निकालो कि कौन सा नंबर बड़ा है कौन सा नंबर छोटा है, तो ऐसे बहुत टाइम लग जाएगा। तो दोस्तों मैं आपको एक सिंपल ट्रिक देने वाला हूँ। सिंपल ट्रिक क्या, चलिए देखते हैं। तो दोस्तों आपको सिंपली करना क्या है, हर एक पार्ट में आपको दो नंबर दिख रहा होगा। जैसे यहाँ पे अंडर ट्वेल्व और अंडर रूट थर्टीन दिख रहा है, तो इन दोनों नंबर को आपस में मल्टीप्लाई करो, अंडर रूट के साथ मत करना। ट्वेल्व थर्टीन का कितना होता है वन फिफ्टी सिक्स, तो बस आपको लिख देना वन फिफ्टी सिक्स, स्क्वायर रूट कुछ नहीं लगाना आपको। यहाँ पे ट्वेंटी वन टेन का कितना होता है two hundred ten, two hundred ten, thirteen eleven का कितना होता है one forty three, one forty three लिख दिया। ठीक है दोस्तों, अब आपको करना क्या है, फाइनल स्टेप। ये तो हो गया पहला स्टेप, आपको लिखना है GREATEST NUMBER, GREATEST NUMBER और निकालना है आपको SMALLEST NUMBER। ठीक है दोस्तों, स्मॉल GREATEST NUMBER निकालना है, SMALLEST NUMBER निकालना है। ये हमारा पहला स्टेप कंप्लीट हो गया। अब जो फाइनल स्टेप है उसमें आपको देखना है कि इन नंबरों में से आपको कौन सा नंबर बड़ा दिख रहा है। तो मैं देख पा रहा हूँ जो मेरा दो सौ दस है, ये इन बाकी दोनों से नंबर से बड़ा, बड़ा नंबर है ये, तो उसके ऊपर वाला नंबर आपका कौन सा है, अंडर ट्वेंटी वन प्लस में अंडर रूट टेन, तो यही आपका GREATEST NUMBER हो जाएगा सिंपली अंडर ट्वेंटी वन प्लस में अंडर रूट टेन। अब रही बात SMALLEST NUMBER की, तो ये कैसे पहचाने कि आपको कौन सा नंबर छोटा दिख रहा है। ठीक है दोस्तों, तो मैं सिंपल देख पा रहा हूँ जो मेरा वन फोर्टी थ्री है वो बाकी दो नंबर से छोटा है, तो सिंपली आपका SMALLEST NUMBER जो हो गया वो under root thirteen, under root thirteen plus में अंडर रूट इलेवन हो गया। ठीक है दोस्तों, तो हमने टाइप वन में क्या सीखा, अगर आपका प्लस आ जाए बीच क्वेश्चन में प्लस आ जाए तो आप कैसे कौन सी ट्रिक अप्लाई करोगे और कैसे निकालोगे GREATEST NUMBER and SMALLEST NUMBER। अब चलिए टाइप टू देख लेते हैं।
टाइप टू। तो दोस्तों टाइप टू में देखेंगे जिस क्वेश्चन में प्लस आ जाए, अगर सॉरी माइनस आ जाए तो माइनस आ जाए तो उसमें क्या करेंगे। तो दोस्तों मैंने क्वेश्चन ले लिया, जैसे मैंने लिया अंडर रूट फिफ्टीन माइनस में अंडर रूट थर्टीन, ठीक है दोस्तों। फिर मैंने लिया अंडर रूट ट्वेल्व माइनस में अंडर रूट टेन, फिर मैंने लिया अंडर रूट एटीन माइनस में अंडर रूट सिक्सटीन। तो दोस्तों आप देख पा रहे हैं हर एक पार्ट में माइनस है, इधर भी माइनस है, इस पार्ट में भी माइनस है, इस पार्ट में भी माइनस है। तो दोस्तों पहला स्टेप तो आपका सेम ही है, इनको मल्टीप्लाई करो। फिफ्टीन को जब थर्टीन से मल्टीप्लाई करोगे तो आपका आंसर आएगा वन नाइन्टी फाइव, ट्वेल्व को टेन से मल्टीप्लाई करोगे तो वन ट्वेंटी, और जब एटीन को सिक्सटीन से मल्टीप्लाई करोगे तो आपका आंसर आ जाएगा टू एटी एट। इतना तो स्टेप आपका सेम है, फर्स्ट स्टेप आपका दोनों में सेम रहने वाला है। अब जो फाइनल स्टेप है इसका, तो आपको निकालना है GREATEST NUMBER, GREATEST NUMBER और निकालना है आपको SMALLEST NUMBER, ठीक है दोस्तों। तो GREATEST NUMBER निकालने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, इसमें आपको देखना है कि सबसे बड़ा नंबर कौन सा है। तो दोस्तों आप देखोगे सबसे बड़ा नंबर जो है मेरा 288 है, ठीक है। तो आप ये सोच रहे हो 288 के ऊपर वाला जो नंबर है वो मेरा GREATEST NUMBER हो जाएगा, लेकिन नहीं दोस्तों, 288 के ऊपर वाला जो नंबर होगा वो मेरा स्मॉलेस्ट में आ जाएगा। जो आपको देखना है जो बड़ा नंबर, अगर आपको स्मॉलेस्ट निकालना है तो आपको देखना पड़ेगा कि कौन सा नंबर बड़ा है, अगर आपको ग्रेटेस्ट निकालना है तो आपको ये देखना पड़ेगा कौन सा नंबर छोटा है। तो मेरा बड़ा नंबर कौन सा है इसमें से 288, तो मेरा स्मॉलेस्ट नंबर आ गया अंडर रूट एटीन माइनस अंडर रूट सिक्सटीन। तो मैं स्मॉलेस्ट नंबर में लिख सकता हूँ अंडर रूट एटीन माइनस में अंडर रूट सिक्सटीन। और यही बात मेरे से GREATEST NUMBER की पूछ ली जाए तो मैं इनमें से देखूंगा मेरा सबसे छोटा नंबर कौन सा है, तो मैं देख पा रहा हूँ मेरा 120 जो है वो सबसे छोटा नंबर है। तो मेरा GREATEST NUMBER कौन सा हो जाएगा अंडर रूट ट्वेल्व माइनस में अंडर रूट टेन। तो दोस्तों अगर आपको विश्वास नहीं हो रहा तो आप कैलकुलेटर की मदद से चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों जो माइनस वाली केस की ट्रिक है, जो टाइप टू की ट्रिक है, उसमें एक लिमिटेशन है, मतलब ये कब अप्लाई होगा और कब अप्लाई नहीं होगा। तो दोस्तों ये जब अप्लाई होगा तभी अप्लाई होगा कि जब आपके जो हर एक पार्ट में डिफरेंस सेम हो। जैसे यहाँ पे देखो 15 में से 13 गया कितना बचेगा 2, तो मतलब यहाँ पे भी डिफरेंस 2 है 2 का। अब यहाँ पे 12 माइनस 10 कितना होगा 2, मतलब यहाँ पे भी डिफरेंस सेम है 2 का। अब यहाँ पे 18 माइनस 16 कितना होगा 2, तो यहाँ पे भी डिफरेंस सेम है 2 का। जब आपका डिफरेंस सेम होगा हर पार्ट में तभी ये ट्रिक अप्लाई करेगी। टाइप 1 में तो हर केस में अप्लाई करेगी आपकी ट्रिक, जो टाइप 2 की ट्रिक है वो हमेशा तभी अप्लाई करेगी जब आपका हर एक पार्ट में डिफरेंस सेम होगा। तो दोस्तों देखा आपने मैंने कितने मुश्किल नंबरों का GREATEST NUMBER निकाल दिया और स्मॉलेस्ट नंबर निकाल दिया। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक करना, चैनल पे नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन क्लिक कर देना। अगर आपको कोई भी डाउट है इस वीडियो के रिगार्डिंग तो कमेंट बॉक्स में लिखना, मैं उसको अगली वीडियो में पक्का सॉल्व करूंगा। तो चलिए दोस्तों बाय बाय।